हेलो गाइस, सो कैसे हैं आप सब? सो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारा क्लास एट का चैप्टर सिक्स, जो कि लास्ट चैप्टर है Human Resources का पार्ट टू। पार्ट वन में हम लोगों ने already factors affecting human population जो होता है वहाँ तक डिस्कस कर लिया था। आज हम लोग पॉपुलेशन चेंज पढ़ने वाले हैं, तो चैनल के एंड तक बने रहिए और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अब पॉपुलेशन चेंज का मतलब होता क्या है? तो जो पीपल जो चेंज होता है ना पॉपुलेशन में कोई स्पेसिफिक टाइम में, उसको हम लोग बोलते हैं population change. The world population has not be stable, कि वर्ल्ड का जो पॉपुलेशन है वो स्टेबल नहीं है, वो चाहे तो बढ़ रहा है या घट ही रहा है, बेसिकली बढ़ ही रहा है जैसा कि आजकल हम देख रहे हैं। अब this is actually due to changes in number of birth and deaths. अब ये चेंज क्यों होता है? क्योंकि जो हम लोगों का बर्थ और डेथ में जो चेंजेस होते रहते हैं इसके कारण बढ़ता है। अब यहाँ बता रहा है कि 1800 तक, मतलब जो अस्सी, मतलब 1800 तक जो वर्ल्ड का पॉपुलेशन था वो बढ़ रहा था, बट वो धीरे धीरे बढ़ रहा था। क्यों? तो large number of babies were born but died early too, कि बेबीज़ तो बॉर्न हो रहे थे बट उतने ही जल्दी मर भी जा रहे थे, क्योंकि उस समय कोई हेल्थ फैसिलिटीज़ ज़्यादा अच्छा नहीं था, सफिशिएंट फूड अवेलेबल नहीं होता था लोगों के लिए। फार्मर जो थे वो इनफ प्रोड्यूस नहीं कर पाते थे कि सबका फूड रिक्वायरमेंट वो पूरा कर सके। इससे कारण क्या हुआ कि पॉपुलेशन जो था वो लो ही होता था। बट 1804 में क्या देखा गया कि 1804 में जो वर्ल्ड पॉपुलेशन था वो एक बिलियन हो गया, और इसके बाद 150 ईयर्स बाद 1959 में जो वर्ल्ड का पॉपुलेशन था वो 3 बिलियन हो गया। इतने तेज़ी से ये पॉपुलेशन बढ़ा, इसलिए इसको पॉपुलेशन एक्सप्लोजन ही बोला, बोला जाता है। फिर 1999 में 40 ईयर्स बाद मतलब कि पॉपुलेशन डबल हो गया, 3 बिलियन से ज़्यादा डायरेक्ट 6 बिलियन हो गया। और इसका मेन रीज़न ये था ना कि ग्रोथ था फूड सप्लाईज का वो काफ़ी अच्छा हो गया था, मेडिसिन भी काफ़ी अच्छा हो गया था, इसी कारण डेथ था वो रिड्यूस हो गया, और बच्चे तो यही स्पीड से पैदा हो रहे हैं और डेथ घट गया, तो ऑब्वियसली जो है पॉपुलेशन बढ़ेगा। अब हम आपको पहले दो चॉकलेट दे के दो चॉकलेट आपसे ले भी लेंगे तो आपके पास तो जीरो रहेगा, मतलब जितना आपको दिए उतना ही आपसे ले लिए। बट आपसे आपको हम चार चॉक दो चॉकलेट देते जा रहे देते जा रहे सिर्फ एक एक ले रहे हैं, तो आपके पास तो बहुत सारा चॉकलेट जमा हो जाएगा ना। वो वही केस यहाँ पे भी था। अब births are usually measured using the birth rate. अब बर्थ जो था वो बर्थ रेट से मेजर किया गया। बर्थ रेट क्या होता है कि the number of live birth पर 1000 पीपल। यह डेफिनेशन याद कर लीजिएगा कि कितने बच्चे जन्म ले रहे हैं हर 1000 लोगों में। और डेथ भी था, डेथ हम लोग डेथ रेट से मेजर करते थे, मतलब कि 1000 लोगों में कितने लोग मर रहे हैं। अब यहाँ पे एक और आता है माइग्रेशन। माइग्रेशन का मतलब होता है ना कि पीपल का मूवमेंट एक जगह से दूसरे जगह।
अब बर्थ और जो डेथ था वो नेचुरल काज था पॉपुलेशन चेंज का, ओके। और जो नेचुरल ग्रोथ रेट होता है वो यही दोनों का बीच का डिफरेंस होता है। The population increase in the world mainly due to increasing in natural growth है। अब पॉपुलेशन जो वर्ल्ड का वो इसीलिए बढ़ रहा है कि हमारा जो नेचुरल ग्रोथ रेट है वो इंक्रीज हो जा रहा है। यहाँ पे हम लोग देख भी रहे हैं कि पॉपुलेशन पहले इंक्रीज कैसे होता है, जब बर्थ रेट बढ़ता है और डेथ रेट घट जाता है। और पॉपुलेशन स्टेडी मतलब birth rate is equal to death rate, और पॉपुलेशन डिक्रीज होता है कि बर्थ रेट कम है और डेथ रेट ज़्यादा है। तो अभी तो हम लोग के यहाँ ये वाला सिचुएशन अकर हो रहा है, है कि नहीं। अब माइग्रेशन एक अनदर वे जिससे पॉपुलेशन चेंज होता है। अब यहाँ पे दो वर्ड से इमिग्रेंट्स और आइमिग्रेंट्स यूज़ किया गया है। अब ये दोनों का मतलब क्या होता है ना कि जैसे कि एक का मतलब जो E M I G R N T S immigrants है, इसका मतलब हो गया कि जब जैसे कि हम लोग इंडिया और यूके का एग्जांपल लेते हैं, ओके। अगर कोई आदमी इंडिया से यूके जाके यूके जा रहा है ना, तो वो इंडिया के लिए इमिग्रेंट्स हो जाएगा, बट यूके के लिए आइमिग्रेंट्स हो जाएगा, ओके। जहाँ क्योंकि वहाँ वो अराइव कर रहा है, यहाँ छोड़ रहा है, okay. Countries like USA, Australia gained in number in migration और इमिग्रेंट्स। मतलब कि जो कंट्री जैसे यूएसए है ना, ऑस्ट्रेलिया, वहाँ लोग ज़्यादा माइग्रेट करते हैं। और सूडान एक ऐसा जगह है जो लॉस ऑफ पॉपुलेशन एक्सपीरियंस करता है, मतलब वहाँ से लोग बाहर निकल जाते हैं उसको छोड़ के। The new general trend of international migration is from the less developed nation to more development nation search of better employment opportunities. और जो अभी का ट्रेंड चल रहा हुआ है ना, वो ऐसा चला हुआ है कि लोग इसलिए दूसरे नेशन में ट्रैवल कर रहे हैं क्योंकि वहाँ बेटर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी मिल रहा है। अब अपने अंदर भी मतलब विद इन द कंट्री भी देखो दे, देखो कि लोग मूव करते हैं। लार्ज नंबर ऑफ पीपल जो है ना वो रूरल से अर्बन एरियाज़ की तरफ एम्प्लॉयमेंट, education और हेल्थ फैसिलिटीज़ के कारण मूव करते हैं। अब भी हम लोग का दिखा रहा है पैटर्न्स ऑफ पॉपुलेशन चेंज। अब जो rate of population growth vary across the world, although the world total population is rising rapidly, not all the countries have are experience this growth. मतलब कि जो रेट्स ऑफ पॉपुलेशन का वो सब जगह वर्ल्ड में बढ़ रहा है, बट सारे कंट्रीज़ में है ना सेम टाइप का ग्रोथ एक्सपीरियंस नहीं हो रहा है। जैसे कुछ कंट्री केनिया है, वहाँ पॉपुलेशन ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा है क्योंकि वहाँ बोथ बर्थ रेट भी और डेथ रेट दोनों ज़्यादा है, okay. Now with improving health care death rate have fallen. अब वहाँ पर क्या हुआ कि जो बर्थ रेट था वो तो वैसा ही है, बट डेथ रेट तो वह वो हेल्थ केयर इंप्रूव होने के कारण वो फॉल हो गया, इसके कारण पॉपुलेशन रेट काफ़ी ज़्यादा हो गया। और कंट्री जैसे यूके पॉपुले यूके में पॉपुलेशन ग्रोथ स्लोइंग है क्योंकि वहाँ लो डेथ रेट है और लो बर्थ रेट है, मतलब वहाँ पैदे भी बहुत कम होते हैं और मरते भी बहुत कम हैं।
अब इसका हम लोग पॉपुलेशन कंपोजिशन देखते हैं कि how crowded is a country is has a little to do but इस लेवल इकोनॉमिक डेवलपमेंट। कि किसी भी कंट्री का जो क्राउड होता है ना वो उसका इकोनॉमिक डेवलपमेंट में उतना सहयोग नहीं कर पाता। जैसे कि हम लोग यहाँ पर एग्जाम्पल लेते हैं कि बांग्लादेश और जापान दोनों बहुत पॉपुलेटेड एरिया है, बट जापान क्या है वो इकोनॉमिकली काफ़ी ज़्यादा डेवलप है बांग्लादेश से। To know the role of people as a resources we need to know about their qualities. हम लोग पीपल अगर ऐसे रिसोर्सेज हैं तो उसको हमको उसको क्वालिटी देखना पड़ता है कि उसका age, sex, literacy level, healthy condition, occupation, income level कितना है। It is essential to understand this characteristic of the people. हम लोग को ये सब कैरेक्टरिस्टिक को जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। Population composition refer to the structure of population. Population consumption का मतलब ही होता है किसी भी पॉपुलेशन का structure. The composition of population help us to know how many males और females which age group belong to, how educated they are. अब इसका मतलब पॉपुलेशन कंपोजिशन का मतलब कि कितने लोग मेल है, कितने लोग फीमेल है, वो किस एज ग्रुप में आ रहे हैं और उन एजुकेटेड कितने हैं और वो क्या करते हैं या फिर एम्प्लॉय है कि भी नहीं है, उनका इनकम क्या है, उनका हेल्थ कंडीशन कैसा है। Okay, interesting way to study the population composition of a country is by looking the population pyramid is called age sex pyramid. अब देखो इंटरेस्टिंग वे पॉपुलेशन कंपोजिशन को जानने के लिए कि हम लोग उसका एक पैरामीटर आता है जिसको हम एज सेक्स पैरामीटर बोलते हैं। ये देखिए यहाँ पे ये पैरामीटर इस टाइप का दिया हुआ है जिसमें नीचे जो है आपका परसेंट दिया हुआ है, ऊपर एज दिया हुआ है और दोनों साइड का मेल और फीमेल दिया हुआ है। ओके, और यहाँ देखिए नीचे में जीरो से फोर मतलब बर्थ रेट काफ़ी ज़्यादा है यहाँ पे और डेथ रेट भी उतना ही ज़्यादा है। तो हम लोग यहाँ पे आगे समझ, समझने की कोशिश करते हैं। अब हम लोग यहाँ पॉपुलेशन पिरामिड जो है वो स्टोरी बताएगा कोई पीपल के पार्टिकुलर एरिया, पार्टिकुलर एरिया नहीं कंट्री का। Okay, the number of children below fifteen years are shown at the bottom level. और जो देखिए यहाँ फिफ्टीन ईयर्स का जो लोग हैं ना वो नीचे ले शो करता है, और जो इसका और जिसका एज सिक्सटी फाइव ईयर्स का वही देखिए इस लाइन के, इस लाइन के ऊपर शो करता है। Okay, the population pyramid also tells how many dependents are there in country. तो पॉपुलेशन पिरामिड ये बताता है कि कितने जो हम लोग के डिपेंडेंट्स मतलब एक दूसरे पे डिपेंड है। अब जैसे कि दो एज ग्रुप जो होता है वो पंद्रह साल के नीचे वाला और सिक्सटी फाइव साल के ऊपर, ऊपर वाला जो कि ओल्ड पीपल होते हैं, ये दोनों वर्किंग एज में नहीं होते हैं और इकोनॉमिकली एक्टिव नहीं उतने रहते हैं। ओके, दो हज़ार वर्किंग एज और कितने, सॉरी सॉरी यहाँ पे मैं कहने का कि मैं कहने का ये मतलब है कि जैसे कि पंद्रह साल से इसका कम है और सिक्सटी फाइव पंद्रह साल से कम ऑलरेडी वो बच्चा रहता है और सिक्सटी फाइव ईयर से ज़्यादा मतलब ऑब्वियसली वो ओल्डर सिटीजन मतलब कि एल्डर सिटीजन मतलब कि बूढ़े लोग रहते हैं, वृद्ध लोग। ओके, तो इन लोग जो होता है उन लोग डिपेंडेंट होता है किसी पे। और यहाँ पे बीच का जो होता है ना कि वो लोग वो वर्किंग एज होता है जो इकोनॉमिकली एक्टिव होते हैं, जिनका खुद का अर्निंग होता है। यहाँ पे हम लोग तीन पैरामीटर देखेंगे, पॉपुलेशन पिरामिड ऑफ केन्या, इंडिया और यहाँ पे जापान।
Okay, population pyramid of a country in which birth and death rates both are high is broad at base and rapid nose और टॉप। अब यहाँ पे ये बता रहा है कि जो वैसा पॉपुलेशन पिरामिड जो जिस, जिसका बर्थ रेट और डेथ रेट दोनों हाई रहता है ना, वो नीचे ज़्यादा बेस पे चौड़ा होगा और ऊपर टॉप है। जैसे केन्या का देखिए, इसका बर्थ रेट और डेथ रेट दोनों ज़्यादा है, तो बर्थ रेट नीचे देखिए ज़्यादा है तो इसका ऊपर नीचे, आ, बड़ा, बड़ा ब्रॉड बेस है ऊपर, और इसका डेथ रेट भी ज़्यादा है तो ऊपर देखिए नैरो हो गया है। This is because many peoples are born. या वैसा क्यों होता है कि बहुत सारे पीपल जन्म तो लेते हैं बट नहीं जो लार्ज परसेंटेज में वो मर भी जाते हैं। ओके, और काफ़ी कम ही एडल्ट बचते हैं, इसके कारण वहाँ पे पतला होते चला जाता है। अब कंट्री में जहाँ पे death rate specially among the varying and decreasing, the pyramid is broad in the younger age group because more infants survive to adulthood. This can be shown for India. अब यहाँ बता रहा है कि ज़्यादातर डिक्रीज जो डेथ रेट होता है ना अडल्ट में, तो वहाँ पे उनका जो होता है वो पिरामिड इस टाइप का, जैसे कि इंडिया का दिखा रहा है, है ना, यहाँ पे केन्या जैसा नहीं है। Such population category large number of young people. यहाँ पे ऐसा होता है ना कि यहाँ पे लार्ज यंग पीपल का पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा होता है। अब कंट्री से जापान में होता है, यहाँ पे लो बर्थ रेट होता है, जैसे यहाँ का देखिए प-, नीचे में काफ़ी छोटा नैरो है। Decrease death rate allows number of people to reach old age. अब डिक्रीज डेथ रेट के कारण जो काफ़ी लोग हैं ना वो ओल्ड एज तक पहुँच जाते हैं। Okay, skilled spirit and hopeful young people endowed with a positive outlook are the future of any nation. और skill spirit hopeful young people जो होते हैं वो किसी भी फ्यूचर के, नेशन के लिए फ्यूचर पॉजिटिव आउटलुक होते हैं। We in India are fortunate to have such a resources. और हम इंडिया का ऐसा रिसोर्सेज है, दे मस्ट बी एडुकेटेड। हम लोग को वो educated, provide skills, opportunity to be able and productive. कि उनको एडिक्टिव बनाए, उनका, उनको स्किल प्रोवाइड करवाए, अपॉर्चुनिटी दे कि वो एबल और प्रोडक्टिव हो सके। तो ये चैप्टर बस इतने में ख़त्म होता है। तो मिलते हैं हम लोग अब नेक्स्ट क्लास में। तो that's all, thank you and have a nice day. Channel.